Hey guys, it's kh4rb here और जैसा कि आप देख रहे हैं मैं अभी Poco F1 को यूज़ कर रहा हूँ। मैंने अभी अभी इस फ़ोन को रीसेट किया है इस वीडियो को बनाने के लिए स्पेशली। बहुत सारे लोगों के मेरे पास क्वेश्चन आए थे कि हम अपने Poco F1 को कैसे रूट कर सकते हैं बिना किसी डाटा लॉस के। तो इस वीडियो में मैं आपको वही बताऊंगा कि आप अपने Poco F1 को कैसे रूट करिए, वो भी बिना किसी डाटा लॉस के। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको बता दूं कि आपको इस प्रोसेस को करने से पहले आपका बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए ना आपके फ़ोन में TWRP install होनी चाहिए। तो गाइज अगर आपका बूट लोडर अनलॉक है ना आपके फ़ोन में TWRP install है तो चलिए इस प्रोसेस को आगे स्टार्ट करते हैं।
Yeah.
तो गाइज सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से एक फाइल डाउनलोड करनी है जो कि आपको देखने को मिलेगी Magisk वर्जन 20.4 एंड वहाँ पे आपको एक और लिंक देखने को मिलेगा जो होगा Disable Force Encryption का। आपके दोनों फाइलें डाउनलोड करके अपने फाइल मैनेजर में सेव कर लेनी है। इस प्रोसेस के लिए आपको किसी भी पीसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद गाइज आपको जो अपना फ़ोन है वो TWRP में बूट करना है। TWRP में बूट करने के लिए आपको अपना volume up button and power button को दबा के रखना है। तो जैसे ही आप इन दोनों बटन्स को दबा के रखेंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली शट डाउन होने के बाद TWRP में बूट हो जाएगा। तो मेरा फ़ोन शट डाउन हो चुका है एंड जैसे मुझे यहाँ पे वाइब्रेशन फील होगी मैं यहाँ पे बटन्स को छोड़ दूंगा। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो मेरा फ़ोन है वो ऑटोमेटिकली TWRP में बूट हो चुका है। तो गाइस TWRP में बूट होने के बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे Magisk 20.4 का जिप फाइल को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको ऐड मोर जिप फाइल पे क्लिक करके Disable Force Encryption को सिलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से स्वाइप टू कंफर्म कर देना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं गाइस Magisk इंस्टॉल होना शुरू हो चुका है एंड इसके बाद आपको जो Disable Force Encryption है वो फाइल भी इंस्टॉल होनी शुरू हो जाएगी। जैसे ये दोनों फाइल इंस्टॉल हो जाएं तो उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि आपको आगे प्रोसेस में क्या करना है। इससे गाइस आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, नहीं आपका फ़ोन किसी बूट लूप में फंसेगा। आप सारे स्टेप्स ध्यान से फॉलो कीजिए ना, आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली रूट हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो मेरी प्रोसेसिंग है वो भी हाफ कंप्लीट हो चुकी है। हम यहाँ पे वेट करेंगे इसे पूरी तरह कंप्लीट होने का। यहाँ पे ऑपरेशन सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे मैं वाइप कैच एंड डेल्विक पे क्लिक करके स्वाइप टू वाइप कर दूंगा। इसके बाद मैं रीबूट सिस्टम पे क्लिक करके डू नॉट इंस्टॉल पे क्लिक करूँगा। तो गाइस यहाँ पे हमारा फ़ोन जो है वो बूट हो चुका है एंड बूट होने के बाद अगर गाइस मैं आपको बताऊं तो मैंने यहाँ पे रूट चेकर नाम की एप्लीकेशन डाल रखी है। यहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं कि आपका फ़ोन रूटेड है कि नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एग्री पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको वेरीफाई रूट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको दिखा रही है basic was denied super user request. यहाँ पे इसके पास सुपर यूज़र की रिक्वेस्ट नहीं है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे जाना है। यहाँ पे आपको Magisk मैनेजर नाम से ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको Magisk मैनेजर में जाना है।
magisk मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ से सुपर यूज़र में जाना है और यहाँ पे जो रूट चेकर बेसिक की परमिशन है उसे इनेबल कर देना है। तो जैसे आप इस परमिशन को इनेबल करेंगे और अब जब आप अपने रूट चेकर में जाके इसे दोबारा चेक करेंगे तो जो आपका फ़ोन है वो आपको रूटेड दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि congratulation root access your properly installed in your device. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है congratulation root access is properly installed in this device. तो गाइज़ यही थी सारी वीडियो जिसमें आपको मैंने बताया कि आप अपने Poco F1 को कैसे रूट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी डाटा लॉस के। यहाँ पे मैं आपको अपना वर्जन दिखाऊं तो मैं सबसे लेटेस्ट स्टेबल वर्जन है जो है 11.0.8.0 जो कि Android 10 पर बेस्ड है, उस पर ये रूट किया है। तो अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है या फिर आप इससे रिलेटेड कोई भी सवाल पूछना चाहें तो आप मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ मेरे चैनल पर बहुत सारे गिव अवे चल रहे हैं जिनके सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप उन सब गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनका रिजल्ट मैं टेन के सब्सक्राइबर पर आते ही दूंगा। तो गाइज़ यही थी सारी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।
Yeah.